नमस्कार दोस्तों, repairing with Niranjan YouTube channel में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं, यह mixer काफ़ी अप डाउन हो रहा है और <coughs> यह डेड स्थिति में है, मतलब कि यह चालू भी नहीं हो रहा है। और इसमें हम इस तरह का वाशर ले लिए हैं, देखते हैं अगर जगह होगा तो इसे डालेंगे, क्योंकि यह अप डाउन हो रहा है और बार बार जार का कपलर और इस mixer का कपलर बार बार ख़राब होता है। और इस तरह का इसका जो लोड स्विच है वह भी ख़राब हो चुका है। तो सबसे पहले एक स्क्रू ड्राइवर लेते हैं और चारों नट को फटाफट चारों स्क्रू को खोलते हैं। और इसे खोलने के बाद अभी हम इसे ठीक करेंगे। तो यह वीडियो आपके लिए, यदि आपका भी कभी-कभी जार का कपलर तुरंत तुरंत ख़राब होता है और इस तरह के mixer का भी कपलर और काफ़ी आवाज़ करता है आपका mixer machine, तो इस तरह का वीडियो आपको ज़रूरी है देखना। आप अंत तक देखिए, मात्र पाँच मिनट का वीडियो है और ख़ुद से अपने घर पे इस तरह का repairing आप कर लीजिएगा और लगभग तीन सौ का बचत कर लीजिएगा। तो जैसा कि देख रहे हैं, सबसे पहले हम इसका पावर लोड स्विच को हटा दिए हैं क्योंकि यह ख़राब हो चुका है। और इसका जो पावर लोड स्विच को भी हम हटाएंगे और कुछ नया डालेंगे। तो इस तरह से खोल लेंगे आप, और खोलने के बाद देख रहे हैं इसे हटा दिए। हटाने के बाद नया वाला ले लेंगे ओवरलोड स्विच। ये देख सकते हैं इस तरह मार्केट में आपको मिल जाएंगे पचास से साठ रुपये में, अच्छा क्वालिटी के। अब इसे एक बार चेक करते हैं तो इस तरह एकदम सही नहीं है यह। तो अभी जो नया लिए है उसे एक बार चेक करके देखते हैं। तो इस तरह से देख सकते हैं यह सही स्थिति में है। तो एक बार आप छोटा वाला जो लैंप है, सीरीज लैंप, उससे ज़रूर चेक कर लीजिए, उसके बाद ही इस तरह से कसिए, फिट करिए। इसका एक समस्या तो ओवरलोड स्विच का है, जिसे हम अभी इस तरह से डाल दे रहे हैं। और दूसरा समस्या है इसका जो एडजस्टेड नट जो होता है, ये आपका जो आर्मेचर का, वह किसी तरह से कोई दुकानदार सही से नहीं सेट कर पाया, तो यह मेरे पास आया और ग्राहक का बार-बार इस तरह से कपलर ख़राब होता था। <clears throat> तो इसे भी हम एडजस्टमेंट नट को भी ठीक करेंगे इस तरह से। तो सबसे पहले क्या लेना होगा, एक प्लास और एक स्क्रू ड्राइवर, ठीक है। और इसे हम खोलेंगे। वो जो एडजस्टमेंट जो नट है उसे पहले ढीला करेंगे, इस तरह से रखेंगे और इस तरह प्लास से ढीला कर लेंगे और इसे मिलाएंगे। जब यह जो ढक ढक करता है तो इसे ढीला करने के बाद अभी हम इसे टाइट करेंगे स्क्रू से। तो टाइट करने से क्या होगा, ये जो ढक ढक करता है वह टाइट हो जाएगा, क्योंकि इसके अंदर एक छोटा सा बॉल रहता है और यह ढीला हो गया है। इसको सही से माने कि सेट नहीं किया गया था। तो इस तरह से देख सकते हैं यह अभी उस तरह से ढक नहीं है, ऊपर नीचे नहीं हो रहा है। अब इसे अच्छी तरह से हम टाइट करके फिर से रोटरी ये जो पावर लोड स्विच है उसमें अच्छी तरह से फिट कर देंगे। और फिट करने के बाद इसके चारे स्क्रू को लगाएंगे और लगाने के बाद फिर से भी हम चेक करेंगे। तो सबसे पहले स्क्रू लगाने से पहले एक बार हम चेक कर लेते हैं। इस तरह काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है। तो फिर से हम इसको स्क्रू डालने के बाद इस तरह से कंप्लीट कर दे रहे हैं। तो इस तरह देखिए कितना छोटा सा काम है। यदि आप ध्यान से इस तरह का पूरा वीडियो देखते हैं तो आप खुद से इस तरह का काम कर लेते हैं और तीन सौ का बचत कर लेते हैं। अगर आप इसको repairing दुकान लेकर जाइएगा तो आपको तीन सौ रुपया से भी ज़्यादा लग सकते हैं। तो हमारी वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बेल आइकन की घंटी को भी जरूर दबा दीजिएगा ताकि इस तरह के गैस चूल्हा, कुकर, mixer का वीडियो आपको हरदम प्राप्त होता रहे। फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। स्वस्थ रहें और तंदुरुस्त रहें।